पंदरा सालों से यह बात करते हैं पंदरा सालों कैसा था क्या था उससे मतलब लेकिन आप तो पंदरा साल से आपने कितने यहां पर इंडस्टी लगवाई है जो बाहर से आए और वो यहां पर नौकरी कर सके कि यहां पर अपना जीओन यापन कर सेगे फिर तो उनको पलाइन करना पड़ेगा तो और कितना 15 साल आसकर के चचा ने एक बहुत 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 बाद बोली उन्होंने साफ तो पर बोला कि जब सिक्षा नहीं जब रोजगार नहीं तो फिर सरकार नहीं बिहार विधान सबाद चुनाओं का बेगुल बच चुका है चुनाओं की तारिख आ चुकी है पहला चरण चुनाओं होने वाला है इसमें कश्मकस ये है कि C.M. उमिदवार होंगे कौन आए जनता से भी राय जानेंगे कि C.M. उमिदवार कौन होंगे मेरा नाम वसीम रजा वेब समाचा 24-7 आप देख रहे हैं आए जानते हैं लोग से लोग ही परतिकरिया बड़ा भाई थोड़ा एक दो सवाल पूछा जाए युवा हैं बिहार में विधान सबाद चुनाओ होने वाला है कुछी दिनों में किसकी सरकार बननी चाहिए कौन C.M. उमिदवार होना चाहिए आपके नोज़ोंगे निटिष कमार वह हैं। निटिष कमार निटिष कमार को आप जोड़ काश की हैं तेजशि के बारे में क्या खयाल है तो आपके निकसी से हैं। यूवा सरकार की जो लोग कर रहे हैं और युवा तेज़शी चेहरा है तो तेज़शी अच्छा नहीं लगता है युवा है लेकिन फिर विनितीस अनुभवी है इसलिए नितीस पसन है बड़े भाई से जानते हैं आपको कौन से बहतर चेहरे लगते हैं अगर बात युवा की करते हैं खुद लोग को बनना चाहिए तेजस्पी बन जाए या फिर चिराग पास्वानी बन जाए आपके मित्र बोलना है नितीश कुमार नहीं नितीश कुमार तो 15 साल रहा गया ना 15 साल में लोग करने वाले बहुत कुछ कर सकते थे पर यह नहीं कर पाए लिहार अभी भी सब चीज में पीछे है एजुकेशन में सबसे नीचे है पटना आपका पुरा साथ भारत में सबसे गंदा सर में आता है और तो 15 साल में करने को कर सकते थे पर यह नहीं कर पाए और हम लोग बोल नहीं सकते हैं कि तेजस्पी खराब हैं या फिर उनके पार्टी को जंगल राज्ता है कु साल इनको दे दिया 15 साल लालुजी को दे दिया कुछ नया चाहिए अजमाने पर उता नहीं नैया लोग है शिराक पाषवांग्जा में ऊंधा कोई भी बनन साहिए मेरा नम कुमार साब कर रहे हैं कि कोई कोई बना दीजिए फिलहाल नितिस कुमार को मत बनाई यह 15 साल राज कर चुके हैं और इतना काफी है विकास कुछ खास नजर नहीं आया बुज़र की चचा बैठे हैं चचा तो नहीं है हमारे से नमस्कार बिहार में चुना होने वाला आप कहां किराने वाले हैं हम तो ऐसे सर जहानाबाद के हैं जहानाबाद के हैं सर बिहार में चुना होने वाला है सियम चुनने वाले हैं सियम के चुना हो रहा है चेहरा कौन बेटरीन होगा आपके नजरों में सियम के लिए चेहरा वही होना चाहिए नया परिवर्तन होना चहिए हे व्यक्ति 15 साल से कुर्ची पर बैठे हैं और वो ताना साह हो गह काम तो कुछ परिवर्थन हो और नया व्यक्ति के हांत में कमान जाये और हमारा बिहार का कुछ विकास हो आगे चुकि राजस्थान और राज्यों में क्या होता है कि हर एक पांच साल पर बदलाव होती है और बिहारियें कैसा राज है जहां 15-15 साल 20-20 साल तक एक ही हाथ में कमान रहता है तो चैचा 15 साल बीत चुका है आप बोल रहें परिवर्तन लाना जबूरी है परिवर्तन आएगा कोई एक ऐसा चेहरा जिसे आप ज़्यादा पसंद करते हों यूव वर्ग में हमें तो अभी तो तेजश्वी पर ही भरोसा है तेजश्वी पर भरोसा है और वह राज से आप सुखी नहीं है आपके कतनी के अनुसार वह सुखी पहले क्या था नहीं था वह हम नहीं जानते हैं अभी तो हम मतलब यह देख रहे हैं कि दो ही चेहरा एक चीराग पासवान एक तेजश्वी तेजश्वी जो है चुकि सभी जनता का मतलब यह है मत है कि तेजश्वी को ही एक बार चांस दिया जाए और चिराग पासवान के लिए क्या कहना चाहेंगा वही हुआ है वही अच्छे है वही कर सकते हैं लेकि मतलब यह देख ची को ही हम ज़्यादा बेटर समझ रहे हैं नितिस कुमार की तो उनके लिए यह शब्द नजर आए आईया और भी जानते हैं लोगों से सर नमस्कार सर कुछ खोज रहे हैं क्या नहीं कुछ नहीं डॉक्टर को ढूंड रहे हैं अच्छे क्या आप डॉक्टर को खोज रहे हैं सर विहार विधानसवाद चुनाओं होने वाला है कि सियम किसे बनाईएगा कि मुझे तो कोई खास दिखने रहा है कोई चेहरा ही नहीं दिख रहा है तो बिहार विदान सवाद चुनाओं में लगभग लगभग 12-13 भाग ले रही है 12-13 पार्टियों में कोई असा नहीं चेहरा नजार है वह सही है लेकिन नितिश कुमार के उ है 13 यादव है आपको थिसरा अप्शन तो कोई दिख नहीं रहा है यह दो में से चुछ सब्सक्राइब और बीजेपी के साथ तो एंडिये में इसर्फ और सिव जदी और बीजेपी ने तो साफ बोल दिया है कि वह चुनाओं अलग लड़े काम किया निटीछ जी 15 साल में सफीशन् तो नहीं कैंगे लेकिन ठीक ठाक है मतलें फिरा वह यह पुरानी कहवत कि मिला जुला कर बराबर है देखिए यहाँ पे यह नमस्कार दो लिए से तरीके से आपके अवास बलंद है उसी अवाज-बलंद में एक और बात हो जाया कि बिहार का सिय्म कौन होगा के मेरी मेरी बात मेरं की जाए तो जहां तक मैं समझता हों कि अब दुसरे को मौका देना चाह monks अब दूस्रे को मौका देना चाहिए क्योंकि अभी आपने देखा जितने रिटर्न हो रहे थे लॉक डॉंपीड में मजदूर भाइवण हमारे उनके लिए क्या वय इस्था की गई इन्होंने करने के लिए बाद में बहुत बाते बनाई कि हमने ये बेवस्था कर दिया वो बेवस्था कर दिया लेकिन सचाई ये थी कि कैसे पैदल हमारे मजदूर भाई बहन बाहर से आ रहे थे कितने ने रास्ते में दम तोड़ दिया और कितना वो बच्चों का आपने देखा हुए कि ट् सरकारी बिद्यालों में जहां पर बच्चों को पढ़ाने की ब्योस्था हमारी सरकार ने करके रखी है वहां पढ़ाई नहीं होती है ये सच्चाई है बिल्कुल सच्चाई है और दूसरी चीज रोजगार देखिए सभी लोग ये लोगडाउन जब से चालू हुआ तब से 15 साल से आपने कितने यहां पर इंडस्टी लगवाई है जो बाहर से आए और यहां पर नौकरी कर सके यहां पर अपना जीओन यापन कर सेगे फिर तो उनको पलाइन करना पड़ेगा तो और कितना 15 साल क्या ये आप हमेशा के लिए 15-15 साल करके यानि टरन को बढ़ाते रह जेल कर लोग के बीच रहने वाले पपो जादों भी मौजुद हैं कौन बहतरीन होंगे सीम के मिदवर देखिए मेरे विचार से तो आज के डेट में अगर कहा जाए तो चिराक पासवान भी जो है वह एक अच्छा मुद्दा लेकर के चल रहे है फस्ट बिहार फस्ट बिह यह जादों को भी मौकर देना चाहिए क्वोंकि वो एक नौजवान है दिक है क्या किया है उससे में बहुत जादेर नहीं कहना चाहूंगा लेकिन एक मौकर देना चाहिए क्यों highlights करCR रहे इंदर मोधी नजर आ जाते हैं कि उनके पास साटिफिकेट नहीं तो तेजश्वी से क्यों मांगा जाएगा जी ऐसा मैं नहीं कहना चाहूंगा इसे बहुत सारे लोग है अभी आप देखिए कि जो हमारा ये गटबंदन नितिश कुमार जी का जो गटबंदन है उसमें माझे कि फेल या साख्छर करके सब्वें सारे लोग किलियर किया है थीक है नितिश कुमार जी एक इंजिनियर crying करना जट curse do करते रहते हैं कभि इधर पल्टी मारते हैं कभी ऊधर पल्टी मारते हैं और भरुचव इसले यथ आफ नाम का जीने आँאל दीकी कुप्ताजी ने साफ तोर पर बता दिया कि पळकु चचा पर भरोसा नहीं है कभी भी कहीB पलट सकते हैं उत और चचा लिए इधर नौजवान भी हैं खास करके चचा ने एक बहुत बहुत बहत्रीन बात बोली उन्होंने साफ तोर पर बोला कि जब सिक्षा नहीं जब रोजगार नहीं तो फिर सरकार नहीं बड़े भाई इन्होंने पूरी सिक्षा को जो ब्यवस्ता लागू किया है इसमें सिक्षकों को इन्होंने पूरे contract पे डाल दिया आप बताए ये contract पे क्या result आएगा जो पुराने teacher थे सिख्षक की बाहली की जो प्रक्रिया थी उस सारे चीज़ को बंद कर दिया इन्हों ने और पूरे कडर को खतम कर दिया आप पूरे को पुरा इनका उपर नीचे डबल इंजन की जो सरकार है सबकी बहुसता है आप खुद पुराना पेंशन ले रहे हैं दूसरे को नए पेंशन जिसमें आज हमारे भाई बंदू रिटायर हो रहे हैं उनको मुश्किल से 400-500 रुपय पेंशन मिलते हैं क्या उससे उनका जीवन न पूरी जो सिस्टम को कॉंट्रेक्ट डाल रहे हैं यह बिल्कुल कलत है कुछ दिनों बाद आपको पता चलेगा कि सिक्षा बरबाद हो चुकि यह कुछ है ही नहीं हाँ यह बात सही है कि अगर प्राइवेट फॉर्म को इनको देना है यानि जो बोलते है पहले जो रियासत सिस्टम थी उसमें देना है फिर वैसा ही करें सारे लोग गुलाम हो जाएंगा जही से लड़ा में इस फिर से समय गया कि अजाद होने के लिए ते लिए फिर हम गुलाम है कि उदर जा रहे हैं तो में जी ठिक है यह सिख्षा की बात उन्होंने जाव बहोद बोला और सिख जै आप बोट नहीं देते हैं क्या वुट देते जाने हैं नितिष्कमार को लालू जादों को जेल नितिश्क भीजवाएं तो सगर गिरा अगर नहीं चाहित तो सरगार नहीं किरता जी बिल्कुल है तो यह तेज़वी मतलब मन बना ली है कि तेज़वी को बनवाना है कि युवा में और कोई सोच और को चेहरा अच्छा नहीं लग रहा है तो फिलाल और को टेज़श्वी यादों को को इक मौका और दिया जाएगा एक मौका दिया जाएगा इससे पहले उनको जंता ने चुनकर उपमूख मंत्री बना आया था अं ज़्यक्य वोच इनए जाए जाएगा किसको सीम नवाये तेजश्वी आदम को यहां देख रहे हैं हम लोग जहां पर बुद्ध स्मिर्टी पार्क पटना के पास हम लोग मौजूद हैं यहां जितनों की भी राय है लगबग उसमें से निटीज के खिलाफ में ही सब जादा बोल ले हैं ऐसी क्या बात हो गई कि निटीज को लोग इतना ना पसंद करने लगें लेकिन अगले को भी मौका देना चाहिए यूवा वर्ग को मौका देना चाहिए यूवा में तो चिराक पासवान भी हैं उस जादे हो यहां उनका तो यह देखिए आप किस तरीके से यहां जो यूवा भी हैं वो भी यहां मौजूद हैं लेकिन यूवा सायद अभी मदान के अंदर नहीं पहुँच पाई इसलिए भाग रहे हैं खैर बात यहां थी बिहार में चुनाओं होने वाला है सियम किसको बनाएंगे तो अधिका वजा यह भी थी कि लोग यहां पे चचा बताएं जिस तरीके से कि ना सिक्षा ना रोजगार तो फिर काहे का नितीज सरकार ऐसी खास अपडेट्स के लिए वेब समाचार से जुड़े रहे हैं वेब समाचार 24 इंटो 7 में आपका धन्यवाद